नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म शनिवार 13 april 2024 को जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया, नक्षत्र, राशि और जन्म अक्षर क्या रहेगा, आज हम इस वीडियो में आपको विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म 13 april को सुबह 12 ए एम से बारह बजकर इक्यावन मिनट ए एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का चौथा चरण वृष राशि और वो अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म बारह बजकर बावन मिनट ए एम से छः बजकर छियालीस मिनट ए एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया स्वर्ण मृगशिरा नक्षत्र का प्रथम चरण वृष राशि और वे अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म छः बजकर सैंतालीस मिनट ए एम से बारह बजकर चौवालीस मिनट पी एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया स्वर्ण मृगशिरा नक्षत्र का दूसरा चरण वृष राशि और वो अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म बारह बजकर पैंतालीस मिनट पी एम से छः बजकर पैंतालीस मिनट पी एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया गया स्वर्ण मृगशिरा नक्षत्र का तीसरा चरण मिथुन राशि और का अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म छः बजकर छियालीस मिनट पी एम से बारह बजकर उनचास मिनट ए एम चौदह april 2024 को जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया गया स्वर्ण मृगशिरा नक्षत्र का चौथा चरण मिथुन राशि और की अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। धन्यवाद।